वक्त वक्त नूर को भी बेनूर बना देता है, वक्त नूर को भी बेनूर बना देता है, वक्त हुजूर को भी फकीर बना देता है। और वक्त की कदर करना सीख ले बंदे, वक्त की कदर करना सीख ले बंदे, क्योंकि वक्त ही है जो कोयले को भी कोहिनूर बना देता है। और आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं, वक्त पर, वक्त पर बात करेंगे। और वक्त पर आप लोग मेरे साथ जुड़ जाओ, जिससे कि वक्त के साथ साथ चल सकें, है ना। आगे सभी? हाँ, अगर आप मैथ सीखना चाहते हैं, आपको कुछ भी नहीं आता, वो कोई बड़ी बात नहीं है। आप सीखना चाहते हैं तो ये बहुत बड़ी बात है। आज आपने बहुत बड़ी हिम्मत किया, समझ रहे हो ना। छोटी छोटी चीजें हम ये नहीं सीखते चार लोग क्यों कहें, क्या कहेंगे, चार लोग क्या कहेंगे, है ना। कुछ भी शुरू करने के पहले मान लो हम सब्जी की दुकान लगाना चाहते हैं, भाई चार लोग क्या कहेंगे। हम्म, शादी करने जा रहे हो, अब भाई मान लो कि बजट बहुत अच्छा नहीं है, डीजे उजे खूब बढ़िया वाला नहीं कर रहे हैं, इधर उधर की बर्बादी के लिए खर्चा नहीं कर रहे हैं, चार लोग क्या कहेंगे, नहीं करेंगे, है ना। और वो चार लोग साले शादी में भी नहीं आते हैं जो चार लोग कहने वाले हैं, समझ रहे हो ना। तो ये सब टेंशन नहीं लेने का, बस सिर्फ और सिर्फ काम करने का भाई। चार लोग कभी नहीं आने वाले लाइफ में, वो हमेशा ऐसे कहते रहेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़े हम लोग, चलें। ये सबसे पहले सीख लीजिए और वक्त की कदर करना तो जरूर सीख लीजिए। आज वक्त के बारे में ही पढ़ने वाले हैं, समय। आज का टॉपिक क्या है? घड़ी। आ, घड़ी एक बहुत ही अलग चीज है, आपको पता है। आ, घड़ी सौ रुपए की भी मिलती है, लाख रुपए की भी मिलती है, लेकिन वक्त की कीमत सब में वही रहती है, दोनों में। एक और चीज, क्लास तो मैं शुरू करने चल रहा हूं, जितना टाइम आपके पास है ना, उतना टाइम आप इंडिया से अधिकतर सब लोग हैं, अंबानी जी के पास भी है, अडानी जी के पास भी है, है ना। लेकिन एक नॉर्मल इंसान जितना अपनी पूरी जिंदगी में कमाता है, उतना अंबानी अडानी एक दिन में कमा रहे हैं। हाँ, टेस्ला के ऑनर को देखे हो, क्या नाम है, कमेंट करके बताओ, मालूम है? उसके पास भी उतना ही वक्त है, चौबीस घंटे का टाइम उसके पास भी है, उससे ज्यादा नहीं है। यानी आपके पास इतना टाइम है जितना एक करोड़पति के पास है, और टाइम से ही सब कुछ होता है। लेकिन आप क्या करते हैं, वो क्या करता है, उस पर डिपेंड करता है। आप कच्चा पक्का बादाम देखते दिन भर ऐसे स्लाइड कर करके, हाँ, और वो क्या करता है, वो सोचता है कि इसके बाद तुमको क्या दिखाना है, समझ रहे हो। देखो ट्विटर खरीद लिया ना वो, क्या नाम है उसका, ट्विटर ऑनर का, याद है आपको? टॉपिक पे चलेंगे, लेकिन आज टाइम का ये टॉपिक ही कुछ ऐसा है, तो इसलिए आपको इसके बारे में जानना जरूरी है, समझ रहे हो। घड़ी देखना सीखेंगे स्पेशली, ठीक है, सुई वाली घड़ी, और उसके बारे में और भी बहुत चीजें हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं, ठीक है। आ, तो बस शुरू कर रहे हैं, सभी बच्चे आ जाएं जल्दी से, चलें।
आ, मुझे इसका नाम नहीं यार याद आ रहा था यार, आ, इसका नाम नहीं याद आ रहा था। आ, ये अभी जो नया नया सीईओ बना है एलन मस्क, वो ये एलन मस्क, इस बंदे को आप जानते हो कि नहीं? चलिए इसके बारे में लास्ट में चर्चा करेंगे, नहीं कुछ लोग नाराज होने लगेंगे। तो आज क्या क्या पढ़ना है? आज पढ़ना है कि घड़ी कैसे देखेंगे। उसके पहले आप हमें टेलीग्राम पे नहीं ज्वाइन किए तो फटाफट कर लीजिए, जिससे कि आपको सारी क्लासें ढंग से मिल सके और आप आराम से सिर्फ और सिर्फ पढ़ सकें, बाकी कोई टेंशन ना रहे, ठीक है। इस पे सब कुछ शेयर वेयर किया जाता है और आप पढ़ सकते हो। आगे बढ़ चलें, चलिए आज क्या क्या पढ़ेंगे ये सभी चीज़ें यहाँ पर ध्यान में आपको रखते हुए चलना है। आपकी चल रही है क्वालिटी बैच, वक्त देखो कैसे घूम रहा है, मैं चिल्ला रहा हूँ फिर भी ये वक्त चल रहा है, रुक नहीं रहा ये। आए वक्त रुक जा, थम जा, संभल जा, लौट आ तू जरा पीछे। सुने हो ना ये? कभी आता नहीं, वो केवल फिल्मों में आता है बस, तो पीछे नहीं आने वाला है। ये जो पढ़ेंगे कंटेंट वो सबके लिए है। किसके लिए? कोई भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो भैया, एनसीईआरटी भारत देश में हो तो सबके लिए है सिलेबस एनसीईआरटी, ठीक है। और एनसीईआरटी हम पढ़ा रहे हैं। तो आज क्या पढ़ेंगे? वक्त के बारे में, घड़ी देखना सीखेंगे और घड़ी पर आधारित कुछ क्वेश्चन करेंगे। यहाँ पे नीचे टॉपिक क्या है और भी अभी हम लिखेंगे विस्तार से, अभी आगे बढ़ चलिए, पहले चले आगे नेक्स्ट। हाँ अब चलो बताओ, घड़ी देखना सीखना है यहाँ पर भैया। पहले कुछ एग्जाम्पल कर लेते हैं, फिर आगे इसको हम विस्तार से आपको बताएंगे। ये मत भूलना कि ये क्लास थर्ड लेवल की math है, तो क्लास थर्ड लेवल में भैया इससे ज़्यादा हाई फाई और कुछ नहीं पढ़ाया जा सकता है, ठीक है। तो कुछ लोग जो परेशान हैरान होंगे वो ये जान लें बाबू कि क्लास थर्ड में इससे ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ाया जा सकता है, ठीक है। बताओ पंकज सो के उठा कितने बजे? घड़ी दिख रही है, बोलो जल्दी फट से, कितने बजे सो के उठा? देखो कुछ लोगों को इसका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, तो सबसे पहले मैं कॉन्सेप्ट क्लियर करके तब आगे बढ़ता हूं। चलो ठीक है, पहले कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं। आज हम देखेंगे घड़ी सीख, मतलब घड़ी, ठीक है। तो आज अब भैया पहले एक घड़ी बना लेते हैं अच्छी वाली, आ, सुंदर वाली। आ गए हो सभी? चलो लो एक घड़ी मैं बना लेता हूं, इसको फिलअप कर लेता हूं, मान लो अच्छा कलर पे, ठीक है। इसमें क्या बनाएंगे? घड़ी। घड़ी बनाने के लिए एक अच्छा जुगाड़ यहाँ पे देखना कैसे बनाते हैं। ऊपर बारह लिखते हैं, नीचे छः लिखते हैं, ठीक है मेरे भैया। इधर तीन लिखते हैं, इधर नौ लिखते हैं। अब इधर वन लिखेंगे, इधर टू, इधर थ्री हो ही गया है तो फोर एंड फाइव। ये थोड़ा थोड़ा हैंग कर रहा है आज सिस्टम। ये सेवन और एट, ये टेन है और ये क्या है इलेवन। समझना क्या करना है, इसमें घड़ी बनाना है। घड़िया के लिए भैया एक सुइया भी रहेगी यहीं बीच में से, हाँ एक सेकेंड वाली सुई रहेगी जो सबसे बड़ी रहेगी। ए भाई हैंग ना कर यार, तू का को परेशान कर रहा है।
एक मिनट वाली रहेगी जो उससे मोटी रहेगी, और एक चच्चा रहेगी घंटा वाली सुई। घंटा वाली सुई रहेगी बड़ी मोटकी सी, लेकिन ये छोटी रहती इससे, ठीक है। हमारे में थोड़ी बड़ी हो गई हो अलग बात है, उतना हम लोग के पास चल जाता है ना। आगे बढ़े, अब चलो बताओ इस घड़ी में कितना बज रहा है, बताओ। घड़ी पहले अच्छी बनी कि नहीं? बढ़िया बनी ना एकदम ओरिजिनल वाली? पता नहीं। चलो इसमें आ, सबसे पहले हम बात करते हैं मेन मेन टॉपिक की, आ, क्योंकि हम मैथ सिखा रहे हैं जीरो से। तो भैया ये जो सुई है मुटकी वाली, ये बताती है घंटे को, आवर इससे मापते हैं, ठीक है, कि कितने घंटे हुए। और ये जो दूसर की छोटी और मोटकी होती है, ये सुई बताती है मिनट को। पैनल हैंग कर रहा है, इसमें कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है। तो मैं ये ब्राउजर बंद कर देता हूँ बैकग्राउंड में जो खुला है, नहीं तो ये सब गुड़ गोबर कर देगा। ये बंद हो जा भैया, बंद हो जा राजा, काहे को हैंग कर रहा है तू? हाँ चलो, और अगला क्या है, ये बताती है सेकंड। वैसे इस बड़की घड़ी में सेकंड का कोई ज़्यादा की, कीमत नहीं होती है, समझ गए। आगे बढ़े, अब इसमें कितना बज रहा है इसको समझने के लिए थोड़ा फंडा समझिए। इसको तो आप देख लिए ना, ओके। आगे बढ़े, चलो इसको स्क्रीनशॉट ले लो जिनको लेना जल्दी से। भैया स्क्रीनशॉट ले लो जिनको लेना है, मैं कुछ चीज़ें मिटाऊंगा क्योंकि मैं बार बार घड़ी नहीं बनाऊंगा। हम्म डन, चले तो ठीक है। अब देखिए जो कोई भी दो लेटर लिखे होते हैं, मतलब जो नंबर लिखे हैं ना इस पे, इनके बीच में एक चीज है, वो का है तो का नहीं दिखत भाई, पता है। इनके बीच में पांच मिनट माना जाता है भैया, एक और ये दो और ये तीन, ये हो गया। देखो यहाँ पे समझो पहले, जैसे अगर कोई सुई इस पे है ना, इस पे ही है, और इससे हल्का सा अगर बगल गई तो एक मिनट बोलते हैं। अगर आप घड़ी वाली सुई मतलब दीवार वाली देखे हो या हाथ में पहनने वहनने वाली, उसमें पतली पतली लाइन होती है ना, होती है ना, हाँ। तो मतलब आप ये समझ लो कि इसके बीच में इसको खिसकने का यहाँ से यहाँ तक क्या होता है, पाँच मिनट आप मान लो, ठीक है, समझ रहे हो कितना होता है, पाँच मिनट। लेकिन कहोगे क्या पांचों लाइनियां इसके बीच में रहती है? नहीं, ऐसा नहीं है। देखो मतलब समझो पहले थोड़ा सा भाई, अगर इस पे सीधा सीधा सुई है तो क्या होगा, मतलब पूरा पूरा मान लो बारह बज रहा है, जैसे मैं एक बजा ही देता हूँ, पहले एक टाइम बजा देता हूँ तो आपको समझ में आएगा ना। हम्म चलो बैक हो भाई, चल बारह बजा, चल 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 बारह बजा, बारह बजा। देखो यहाँ पे समझो, अगर यहाँ पर एक सुई है तो ये क्या है, बारह, और यहाँ पर और भी देखना अभी, ये सुइया यहाँ पे है तो कितना बजा अब? ये सुई बारह पे, इसका मतलब बारह बजा पूरा पूरा, ठीक है। लेकिन ये कितने डिजिट पार होके यहाँ आई है? ये चच्ची कहाँ से आई? ये यहाँ से इसे घूम के आई है, इसे इसे ना आई है ना। तो जब ये यहाँ से यहाँ पहुंची मतलब पाँच मिनट, ठीक है, और फिर यहाँ से यहाँ आई मतलब पाँच मिनट, यानी बारह बजकर दस मिनट, समझ रहे हो? बारह बजकर दस मिनट। आप कहोगे बारह बजकर नौ मिनट होगा तो कैसे जानेंगे, बारह बजकर सात मिनट कैसे जानेंगे? हाँ कैसे जानेंगे बताओ। आ, देखो यहाँ पे समझो पहले, ए भाई काटना मत इसको, नहीं धोखा हो जाएगा। आज ना पूरी फ्लाइट बनाया था दो बार, फिर पूरा कट गया। रुको, देखो यहाँ पे कुछ घड़ी आपको दिख रहा है, यहाँ पे आओ, इसमें दिख रहा है कुछ, यहाँ पे समझो मैं जो बताना चाहता हूँ। ये रुक जा घड़ी, रुक जा भाई, मैं तुम्ही को देख रहा हूँ। दिख रहा है ना क्लियर? मैं इसको थोड़ा जूम करूँ तो आपको क्लियर हो पाएगा। क्लियर हो रहा है, इससे ज़्यादा और क्या चाहते हो? हाँ हो रहा है ना। देखो इसमें मैं बताना क्या चाहता था, पहले समझो भैया, समझो भैया, भैया भैया समझो। देखो यहाँ पे तेरह लिखा है। ए यार ये गजब की घड़ी है भाई, इसमें तेरह भी लिखा है। <laughs> ये घड़ी थोड़ा लोचा है इसमें, ये घड़ी गड़बड़ है थोड़ा। फिलहाल मतलब समझ लो तेरह नहीं होता नॉर्मल हम लोग इंडिया की घड़ी में, ठीक है। पहले मतलब समझ लीजिए, बताऊंगा आगे। हाँ इनके बीच में देखो कितनी लाइन है, एक दो तीन और ये चार, ठीक है। ये हर किसी के बीच में होगा। हम लोग अपने यहाँ इंडिया के अकॉर्डिंग इसको अगर लेते हैं, ये कहीं की भी घड़ी होगी, हमारे इंडिया में कहीं ऐसे तेरह नहीं लिखा होता है। तेरह पंद्रह कब बजता है उसके बारे में बताऊंगा बाद में। ये मान लेते हैं क्या है, बारह है, मैंने बना लिया, क्या बारह है, ठीक है भैया। हम्म आ, ये बारह है। तो अब समझो पहले मतलब, बाकी छोड़ो। तो यहां पर अगर है तो क्या है, बारह बज रहा पूरा पूरा, मतलब कोई मिनट नहीं हो रहा है। अगर दोनों सुई इसी पर ऐसे आ जाए, ऐसे ऐसे दोनों इसी पे आ जाए, छोटकी बड़की, तो कितना है, बारह बज रहा है, कोई मिनट नहीं हो रहा, सिर्फ बारह बज रहा है। लेकिन अगर ये एक हल्का सा बाहर गई तो मतलब बारह बजकर कितना मिनट, पाँच, एक मिनट सॉरी, फिर बारह बजकर दो मिनट, फिर तीन मिनट, समझ रहे हो कि नहीं? फिर आप कहोगे क्या जब ए पे आ जाएगी तो चार मिनट होगा, नहीं ऐसा नहीं है। इसमें आपने नहीं देखा, मैं ये लाइन जो यहाँ खींचा ये थोड़ा गलत हुआ, इसको यहाँ से करना था, ये इसके बाद में एक डंडा है ना, और दिख रहा है ना, एक यहाँ पर और भी था ना, ठीक है। तो कितना है, चार है ना इसके बीच में, चार है ना, हाँ। तो पांचवा मिनट किस पे होगा, पांचवा आके इस पे गिरेगा पूरा पूरा, तब पांच मिनट हो जाएगा, समझ गए ना। तो कुल मिलाकर के ये जान लो भैया कि जब एक चक्कर ये चलती है, एक चक्कर जब ये चलती है पूरा पूरा एक गिनती से दूसरे गिनती पर जाती है, तब ये पांच मिनट आगे बढ़ती है, ठीक है। समझ गए सभी? किसी को कोई तकलीफ नहीं ना? ये चीज आप समझ गए तो अब आप समझ सकते हो। चलो उम्मीद है कि आप इसको समझ गए, तो फिर मैं आगे बढ़ सकता हूं। दस बारह मिनट हो गए इतना देर में, जाने दो।
अब इसमें आपको आंसर देना है, क्वेश्चन आपके सामने है, क्या कह रहा है? मनु बाजार गई, वो कितने बजे बाजार गई बताओ, फट से कमेंट करो कितने बजे बाजार गई, बताओ भैया। क्या कुछ गड़बड़ है क्या इसमें? चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह एक दो तीन, हाँ इसमें तेरह लिखा है घड़ी में, इसको देख के घबराना नहीं, सिर्फ आप अपने अकॉर्डिंग नॉर्मली देखो बस। ये घड़ी थोड़ी गंदी सी है, खराब सी है, रियल वाली ये नीचे वाली है, ठीक है। तो कितने बजे गई ये? देखो यहाँ तीन बजे रहना है, अगर इसको हम तीन ही मान के चलते हैं, और ये अगर आप एक चीज़ ध्यान दीजिए, नॉर्मल वाली घड़ी के अकॉर्डिंग हम लोग लेंगे तो ये बारह पे पूरा पूरा है नहीं, हम्म बारह पे पूरा पूरा नहीं है। यार मैं इस घड़ी का यूज करूं या ना करूं, कर सकता हूं कि नहीं? नहीं, मत यूज करो इसको, हटाओ, क्योंकि इसमें तेरह वाला बज रहा है, कुछ लोग कंफ्यूजन में रहेंगे। रुक जा यार, मैं अपनी घड़ी बना लेता हूँ। अड़तालीस था ना उसमें, ठीक है, बस बस थोड़ा सा टाइम दो, थोड़ा सा दो, थोड़ा सा लो लो, मैं अपनी घड़ी दिखा दे रहा हूँ तुम्हें। बारह छः तीन नौ आठ सात पाँच चार एक दो ग्यारह दस, हाँ ठीक है। ये मोटकी सुई यहाँ पे है भैया, सबसे मोटकी वाली, और ये वाली जो है यहाँ पे है, यहाँ बीच में, ठीक है। एक ही पीछे है ये, दो तीन चार मैंने बना दिया, ठीक है। क्लियर हो रहा है सब कुछ? तो कितना बज रहा है बोलो? हम्म अगर ये बारह से एक आई तो इसका मतलब पाँच मिनट, फिर दो आई मतलब दस मिनट, तीन पे आई मतलब पंद्रह मिनट, चार पे आई बीस मिनट, पाँच पे आई तो पच्चीस मिनट, ऐसे जोड़ लो तीस पैंतीस चालीस पैंतालीस पचास, पचास मिनट। अगर ये ग्यारह पे आ जाए तो पचपन मिनट, ग्यारह पे आ जाए तो क्या कहेंगे? कहेंगे पचपन मिनट। कितना बज के, कितना बज के पचपन मिनट? ये जितने पे सुई आने वाली है, यहाँ पे दिख रहा कि तीन पे है, रियल में तीन पे है नहीं। क्यों? क्योंकि ये वाली सुई भी देखते हैं, ये देखो यहाँ पहुंचने वाली थोड़ा करीब बारह पे पहुंचने वाली है ना, जब ये पूरा पूरा बारह पे पहुंच जाएगी तब हम कहेंगे तीन बजा है। अभी ये दो बजकर इसमें कितना मिनट हो रहा है? पचपन मिनट कह सकते हो, लेकिन वो थोड़ा और पीछे है तो चौवन मिनट, फिफ्टी फोर मिनट, ठीक है। दिख रहा ना जैसा कि आकृति में। तो कितना बज रहा भैया, कितना बज रहा है इसमें? दो बजकर चौवन मिनट। हाँ, इस वाली घड़ी में A M P M time नहीं होता सुबह रात का, वो इंसान अपना दिन देख के जान जाता है सुबह हो रही रात हो रही, इसमें ए एम पी एम नहीं होता, डिजिटल घड़ी नहीं है, ठीक है।
सूरज खेलने गया, यानी ये मनु जो है बाजार कब गई? दो बज के चौवन मिनट पर। अब जाहिर सी बात है रात के दो बजे तो कोई बाजार जाएगा नहीं, दिने में जाएगी। हम्म, सूरज खेलने गया कितना बजे? चार बज रहा है ना इसमें, पूरा पूरा कि नहीं भाई? सिंपल है, चार बज रहा है ना। देखिए ये सिर्फ सिखाने वाली क्लास है, जो मैथ सीखना चाहते हैं वो पूरा एंड तक देखेंगे और सीखेंगे प्यार से। हम्म, आगे बढ़े, थोड़ा टाइम मुझे लगता है ज़्यादा लग गया इस क्लास में, चीज़ें बतानी पड़ती हैं। पापा ऑफिस गए कितने बजे बताओ जल्दी से। पापा ऑफिस गए कितने बजे गए ये बताओ। उसके बाद मम्मी पार्लर गई भैया, ये देखो, देख रहे हो, पापा ऑफिस गए तो मम्मी पार्लर गई कितना बजे? कमेंट करके बताओ। सबको दिख रहा है? और जो कमेंट नहीं करेगा फिर फिर जान लो पढ़ नहीं रहा हो, और कुछ नहीं कहूंगा। इस घड़ी में देखो और बताओ कि पापा ऑफिस कितने बजे गए। ए भाई पार्लर तुम इधर आ जा। दस बजे ना? नहीं, पूरा पूरा दस बजे नहीं, पूरा पूरा दस बजे नहीं। देखो दस बजने में यहां पर अभी एक दो मिनट बचा है। क्या है? दस बजने में एक दो मिनट, क्या यार दिमाग कहाँ चल रहा, सॉरी, दस बजकर दस मिनट में एक दो मिनट बचा है, यानी हम कह सकते हैं कि पापा जो ऑफिस गए वो दस बजकर लगभग में आठ मिनट हो रहा है, ठीक है। और तुरंत जस्ट दस बजकर आठ मिनट पर पापा ऑफिस गए और जस्ट पूरा पूरा दस बजकर कितने मिनट, दस मिनट पर। क्यों? ये घड़ी थोड़ा अलग तरह से है नीचे वाली, इसमें आपको कम समझ में आएगा ना। हम्म आ, अगर मैं क्लियर करूं तो क्या नीचे वाले में दिख रहा है? शायद थोड़ा कम समझ में आ रहा होगा ना। इसमें देखो कुछ लाइनें मोटी है, कुछ पतली है। सॉरी, इसमें दस बजकर दस मिनट नहीं हो रहा है, समझने दीजिए, आप लोग भी समझिए। देखिए ये जो मोटी मोटी लाइनें हैं थोड़ा ब्लैक में, वो मेन है, यानी इस पे बारह बजेगा, इस पर एक बजेगा, इस पर दो, इस पर तीन, इस पे चार, ऐसे है, ठीक है। तो ये एक वाली है, एक, जैसे यहाँ पे एक है ना, वैसे यहाँ पे एक है। तो यानी ये क्या है, दस वाली ना, दस बजकर पाँच मिनट। मम्मी दस बजकर पाँच मिनट पर कहाँ चली गई? पार्लर। और पापा दस बजकर आठ मिनट पे गए ऑफिस। समझ में आया? हम्म, इसको काहे को लिखा हूँ मम्मी पापा ऑफिस पार्लर जा रहे हैं, ये टाइम देखने के लिए, सिर्फ और सिर्फ समय देखना सीखना इसमें बस, और कुछ नहीं, और ज्यादा कुछ इसमें से नहीं सीखना रे भैया, ठीक है। समझ गए ना? ये थोड़ा हैंग कर रहा है आज।
फिर ये लेट भी हो रहा है। इन्वर्टर डेढ़ घंटे हो गया चलते हुए, ज़्यादा देर चलेगा नहीं वो। आ, वक्त की कदर सीख लो बंदे, वक्त की कदर सीख ले बंदे। देखो यहाँ पर ये काहे को लगाया गया, आपको पता है क्या है ये? एक मिनट, मैं आपको ये सिखाना चाहता हूँ, इसमें सिर्फ मैथ ही नहीं पढ़ना है। टाइम का उपयोग करिए, उसका हिसाब रखिए। ये हिसाब देख रहे हो आप, मेरा हिसाब है, मैं दिखा रहा हूँ। दो हज़ार इक्कीस से लेकर के इक्कीस बाईस तेईस चल रहा है। दो साल से मैं हर दिन हर वक्त का हिसाब रखता हूँ। हमारे पास दो तीन चार व्हाट्सअप होते हैं सब, तो मैं एक कॉपी में लिखने में टाइम लगता है, तो मैं एक व्हाट्सअप से दूसरे व्हाट्सअप पे ही अपने भेजता हूँ। सात जनवरी को सुबह ग्यारह बजे सोकर उठा। आप कहोगे ग्यारह बजे सो के उठते हैं, इतना बड़ा बता रहे हैं कि हम टाइम हिसाब रखते हैं। अरे गधा, हम ग्यारह बजे उठे हैं तो हम सोए भी तो सुबेरे पाँच छः बजे हैं ना, समझ रहे हो ना। रात में शांति रहती है, काम अच्छा होता है, लाइट वगैरह स्टेबल रहती है, ठीक है। तो जब भी सोते हैं, इससे कोई मतलब नहीं। कुछ लोग कहते हैं भैया हम सुबह चार बजे उठ जाते हैं, तुम्हारी ज़िंदगी में कोई उद्देश्य नहीं, चार बजे उठ के करते क्या हो? सार्थक काम करिए, कोई भी समय जो है अच्छा खराब नहीं होता है। जब भी आप अच्छा कर सको काम उस समय करो। कुछ लोग कहते हैं सुबह उठ के पढ़ना चाहिए, सुबह उठ के ये करना चाहिए। नहीं, मैं तो सुबह उठ के सोता हूँ। कुछ लोग कहते हैं ना, कुछ ऐसी मान्यताएं बनी हुई हैं, ऐसी मान्यताएं बनी ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। वो उस जमाने के अकॉर्डिंग था। जैसे कहते हैं ना, नाखून रात में नहीं काटना चाहिए। काहे को नहीं काटना चाहिए? क्योंकि पहले लोग लोहे के बड़े बड़े औजारों से नाखून काटते थे, दांत से उचारते थे, लाइट रहती नहीं थी, थोड़े थोड़े मोमबत्तियां, छोटे छोटे दीपक जलते थे, दिखता नहीं था, कट जाता था, है ना, फ्रैक्चर हो जाता था, इसलिए कहते थे रात में नहीं काटना चाहिए। अब साला इतना बड़ा बड़ा लाइट जलता है, सुई खोज लो एकदम, इतनी सारी व्यवस्थाएं हैं, अब चाहे कुछ भी काटो रात में, है ना, समझ रहे हो। रात में नहाना नहीं चाहिए, काहे नहीं नहाना चाहिए रात में? क्यों? क्योंकि पहले ना तो इतनी सुविधाएं थी, ना पानी गर्म करने की, ना वो करने की। अब ठंडी का महीना, रात में नहा लिए, ठंडा पानी से बीमार हो गए, निपट गए, है ना। आजकल गीजर लगा है, हीटर है, व्यवस्था, मतलब इतनी सारी चीज़ें हैं, है ना, तुरंत जस्ट उपलब्ध हैं, तो आप कुछ भी कर सकते हो। तो ये चीज़ें आपको भी कुछ समझने लायक हैं। ये मैं आपको दिखा दिया एक सीक्रेट छोटा सा, वैसे कुछ लोग पढ़ लिए होंगे इसके बारे में, जो भी था आपको सिखाने के लिए कि आप भी अपने एक एक मिनट का हिसाब करके ज़िंदगी में काफ़ी कुछ कर सकते हैं। और अगर आपने नहीं देखा, स्टार्टिंग से हमारे साथ नहीं जुड़े हैं, तो मैंने pvrstudy बिल्कुल जीरो से शुरू किया था। आज यूट्यूब पर अगर आप देखोगे तो कई ऐसे वीडियो जिनके करोड़ों व्यूज हैं और पाँच लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं। एप्लीकेशन में भी काफ़ी हज़ारों लाखों बच्चे हो चुके हैं, है ना। तो वक्त की कदर अगर आप कर रहे हैं तो वक्त आपकी कदर करेगा। कहते हैं कि ये सोचने में वक्त मत लगाओ कि आगे क्या करना है, वरना वक्त डिसाइड कर देगा कि आपका क्या करना है, समझ रहे हो ना। तो इसलिए वक्त की जो है ना परवाह करना सीख लीजिए। अभी स्टार्टिंग में आपने क्लास शुरू किया है, इसलिए मैंने सोचा कि आपको थोड़ा मोटिवेट कर देते हैं, थोड़ा समझ जाए तो अच्छा है।
आगे बढ़ें। आ, कोई भी क्लास का अगर सारा पार्ट्स आपको यूट्यूब पे नहीं मिल रहा है तो आप pvrstudy के हमारे दूसरे special personal channel rajkumaryadavsir math, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस पर हमारी कोशिश होगी कि आपके जो भी पार्ट्स कहीं नहीं मिलेंगे इस पे मिलेंगे, ठीक है। सारी बैच सब कुछ एक तरफ से सिस्टम से इस पे मिलेगा, तो इसे आज ही सर्च करके सब्सक्राइब कर लें। ये DELED वालों के लिए टाइम शेड्यूल है, इसको देख लें ध्यान से। कभी-कभी ये शेड्यूल फॉलो नहीं होता है, जैसे इस समय नहीं हो रहा है क्योंकि थर्ड सेमेस्टर का बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं कुछ दिन उसको एक्स्ट्रा चला दे रहा हूँ, बाकी नियम से ही पढ़ाया जाता है, ठीक है। अब घड़ी बनाओ भैया, चलो घड़ी बनाओ, कौन कौन बना लेगा? हम्म, सात बजकर पैंतीस मिनट दिखाना है एक घड़ी बना के। अगर कहो तो मैं एक छोटी सी बना देता हूँ, लेकिन बहुत बड़ी नहीं बनाऊंगा, बाकी आप लोग करोगे। अब कितना बजाना है? सात बजकर पैंतीस मिनट दिख रहा है यहाँ पे। ये थोड़ा हैंग कर रहा है इसलिए वैसे भी आज बहुत बड़ी क्लास नहीं चलेगी। कमेंट जो लोग कर रहे हैं वो हैरान ना रहें। पैनल आज थोड़ा हैंग कर रहा है और बहुत बड़ी कहानी है सारी, यहाँ बता नहीं पाऊंगा, टाइम बीत जाएगा, इसलिए केवल काम की बात सुनो बस, बताऊंगा अभी। आ, देखो कितना हैंग कर रहा है। सात बजकर पैंतीस मिनट दिखाना है ना भैया। चलो तो यहाँ पर हो जाएगा मोटका वाला भाग और ये हो जाएगा बारह। देखो कितना देर में लिख रहा है। ये हो जाएगा तीन, ये हो जाएगा छः, ये हो जाएगा नौ, और फिर ये एक, दो, और ये चार, और ये पाँच, और ये सात, और ये आठ, और ये दस, हाँ, और ये ग्यारह। देखो घड़ी बन गई ना, बन गई ना भैया। सात बजकर पैंतीस मिनट का मतलब जानते हो चचा? सात बजकर पैंतीस मिनट मतलब जो सबसे मोटकी सुई है वो कहाँ जाएगी? सात पर जाएगी, ठीक है। और पैंतीस मिनट जोड़ सकते हो। देखो एक के बीच में पांच का गैप है, पांच मिनट, फिर दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, यानी दोनों सुई आके कहाँ चढ़ेंगी? दोनों सुई सात पे ही रहेंगी, ठीक है। तब क्या होगा? सात बजकर पैंतीस मिनट। देखो इतना हैंग कर रहा है, कितना देर में काम कर रहा है, मैं टच कर देता हूं उसके बाद जा रहा है। तो सात बजकर पैंतीस मिनट के लिए भैया ये दोनों सुइयां इसी पर रहेंगी, एक के ऊपर दूसरी, समझ गए ना। इस तरीके से आप इनकी घड़ी बनाओगे और घड़ी बना के इनका सबका आंसर इसी वीडियो में कमेंट करोगे आकर के लौट करके, ठीक है। कैसे करोगे? कहोगे कि घड़ी बना कैसे कमेंट करेंगे? ये लो मैं मेल आईडी दे रहा हूं, सभी घड़ी बना करके इस मेल आईडी पर अपना आंसर चेक करवा सकते हैं, ठीक है, अगर आप सीख रहे हैं math तो। आ, वैसे लिख लेना pvrstudy@gmail.com, ठीक है, pvrstudy@gmail.com।
इसी पर आप लोग इसको भेज के चेक करवा लेना, ठीक है? P V R study at the rate Gmail dot com. आगे बढ़े। आज पचपन मिनट में इतनी फ्लाइट बनी है, ये मैं आपको बता दे रहा हूँ पूरा सीक्रेट। जितना पढ़ाया गया पचपन मिनट में बना था, बीच में एक बार मैं आधे ज़्यादा बनाया था, सब डिलीट हो गया धोखे से। आजकल प्रॉब्लम चल रही है, बताएं क्या? ये जो पैनल लगा है ना, जब लाइट कटती है तो ये एक बार रिस्टार्ट हो जाता है। इसके बारे में और बताएंगे, इसका अगला भाग साथियों देखेंगे आप कब देखेंगे। इस वीडियो को खूब शेयर करें, पाँच हज़ार अगर व्यूज हो जाते हैं तो कल ही देखेंगे, और अगर कल तक संयोग से पाँच हज़ार व्यूज नहीं हुए, आप लोग शेयर वेयर नहीं किया, तो आप वेट करेंगे, इसका अगला भाग इक्कीस जनवरी को आएगा। ठीक है भैया, इक्कीस जनवरी को आएगा, क्योंकि इसका रीजन ये है कि एप्लीकेशन के अंदर मैंने ढेर सारी नई बैच शुरू कर दिया है और उन लोगों की उम्मीदें हैं, उन लोगों ने क्लास को ज्वाइन किया, एनरोल किया है, तो मैं एप्लीकेशन वाली क्लास कभी भी किसी भी हालत में मिस नहीं कर सकता हूँ। अगर आप चाहते हैं रेगुलर हम इसको देखेंगे, कल भी देखेंगे, तो आपके पास तरीका ये तीन है। पहला कि आप इस क्लास को खूब शेयर करिए, पाँच हज़ार व्यूज हो जाएं। दूसरा तरीका है कि आप इंतजार करिए, इक्कीस तारीख को चलेगा। और तीसरा, ना आप इंतजार करिए ना आप शेयर करिए, PVR study app download करके एनरोल करिए और पढ़िए, फटाफट जल्दी से खत्म कर लीजिए, एक महीने में मैथ सीख लीजिए, सिर्फ एक महीने में। हाँ बिल्कुल गारंटी के साथ सिखाते हैं। एप्लीकेशन में आके एनरोल करिए, कोई डाउट है, कोई इंक्वायरी है, नीचे स्क्रीन पे नंबर चल रहे थे, उन पे संपर्क करिए। लेकिन वन मंथ में कोई जादू टोना नहीं करते, याद रखना, सीखना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। वन मंथ में सीखना है तो दो दो तीन तीन घंटे पढ़ना है रोज, कम से कम तीन घंटे पढ़ना है। एक महीने में हम पूरा बेसिक सिखा देंगे अच्छे से ढंग से, लेकिन आप पढ़ने के लिए तैयार रहो तब, अगर नहीं तैयार हो तो फिर हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है। ठीक है, तो बहुत बहुत thank you, जय हिंद साथियों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट में, अगली क्लास में बताए गए इस स्थिति के अकॉर्डिंग जो भी सिचुएशन रहेगी किया जाएगा। ठीक है।